जय श्री कृष्ण फ्रेंड्स तो आज हम एडिटोरियल डिस्कस कर रहे हैं थर्ड ऑफ मार्च का ओनली आईएएस का, जो सुमित सर पढ़ाते हैं। तो फर्स्ट हम पढ़ेंगे स्कूल रिफॉर्म्स के बारे में, सेकंड हम पढ़ेंगे India stand on the Ukraine war के बारे में, एंड थर्ड हम पढ़ेंगे हीट वेव्स के बारे में। तो फर्स्ट है government schools need urgent fixing. तो हमारी जो रिपोर्ट आई थी 2023 वाली annual status of education report जो प्रथम फाउंडेशन ने निकाली थी, उसमें उन्होंने बताया था ड्यू टू कोविड नाइन्टीन जो अनप्रेसिडेंटेड लर्निंग पॉवर्टी आई थी एंड अनसेटिस्फैक्ट्री लर्निंग आउटकम्स आए थे स्कूल में, तो उसको हमें कर्ब करना चाहिए कि जैसे उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने ना एक मिशन कायाकल्प इनिशिएटिव लॉन्च करा है to make the schools more attractive, ताकि स्टूडेंट्स उससे मतलब उस चीज़ को अप्रिशिएट करे और आ सके स्कूल्स में, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल्स में तो आजकल कोई पढ़ना नहीं चाहता और सारे प्राइवेट स्कूल्स में ही पढ़ना चाहते हैं। तो हमें गवर्नमेंट स्कूल्स की इन्हेंसमेंट करनी चाहिए, उनको मेंटेन अच्छे से करना चाहिए। जैसे कि हमारी स्कूल मेंटेनेंस अब होती है स्टेट गवर्नमेंट के पास, पर राइटर लिखते हैं कि हमारी जो स्कूल मेंटेनेंस होनी चाहिए वो हमें लोकल गवर्नमेंट को देनी चाहिए। And mid day meal scheme भी है ना जो हमारी इम्प्लीमेंटेशन में है, वो हमें टीचर्स पे रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रखी है हमने कि teachers should take care of the mid day meal scheme. But हमें चाहिए कि राइटर बोलते हैं इसमें कि हमें जो विलेज लेवल के स्कूल्स है ना उसमें हमें सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी चाहिए ताकि वो मिड डे मील को अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकें। एंड टीचर्स का सिर्फ एक ही काम होना चाहिए that they have to teach. And इसके बाद पब्लिक लाइब्रेरीज भी ओपन अप करनी चाहिए हमें विलेजेस में, ताकि इस एजुकेशन है ना वो ज़्यादा वाइड स्प्रेड हो और स्टूडेंट्स काफ़ी लिटरेट हो, ऐसा ना हो कि सिर्फ डिग्री है उनके पास, उनके पास लिटरेसी लेवल भी बहुत हाई हो। इसके बाद Nipun Bharat mission was launched to ensure oral and written literacy and numeracy. तो ऑरली एंड रिटन में भी स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हों। इसके बाद हमें पोस्टिंग इंडिया।